आज की हमारी क्लास विशेश तोर पर MSC और BCA कम्यूटर के विद्यार्थियों के लिए है आज हम डिस्क्रिट मैथमेटिक सब्जेक्ट के बारे में बढ़ेंगे आज हम उसकी शुरुवात करेंगे सेट चेली टोपिक से तो मैं शुरुबात करता हूँ झेट चेली से झेट स्यूर्य को हिंदि में हम करेंगे समुच्च है अब इसकी definition की बात करते हैं Small letter of English Alphabets and such are denoted Capital letter of English Alphabets. Seltly definition में basic moonroof से हम देखे हैं, हम दो तिन चीजों को शामिल करते हैं. Unordered collection, Unordered collection, Chately हम शामिल कर सकते हैं, Unordered collection, distinct objects, सेट क्या है कि एक विविफ अभिवों का एक संद्र है जिसके अंदर क्रम मायनेद ही रबता तो हम कह सकते हैं कि सेट is unordered collection of distinct objects its elements are denoted small letter of English alphabet जो सेट की सबच से हैं उनको हम small letter of English alphabet से denoted करते हैं और सेट को हम capital letter of English alphabet से denoted करते हैं ये थी सट की definition अब हम सेट को रिपर्जेंट कैसे करते हैं सेट को निरुपित कैसे करते हैं इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे देरा टू टाइप ऑफ रिपर्जेंटिशन ओफ सेट यहां सेट को निरुपित करने के दो तरीके हैं फिस्ट जिसको हम बोलते हैं टेबल फॉर्म फोर्म second table form को हम roster method भी होते हैं method second हम rule form और rule form में हम लिख सकते हैं जो table form है उसमें हम इस प्रकार से elements को table के रूप में show करते हैं और rule form में हम किसी भी set को rule के रूप में लिखते हैं x is n इस तरीके से हम rule के रूप में उसको लिखते हैं तो यह थी definition set की और हम set के type पे बात करते हैं कि set किते प्रकार के होते हैं set कौन कुन से sets होते हैं तो इसके अंदर हम rule rule set के जो प्रकार है उनकी चर्चा करेंगे यहांपर सबसे पहले हम बालेंगे singulation set singulation set या single set एक ही बात है when only one element considered then sets are single जब किसी समुच्चे में केवल एक ही सदस्य रिदमान हो तो हम उसको single set या singulation set बोलेंगे माल लिजे कोई set है और उसके अंदर केवल एक ही member है तो हम उसको singulation set या single set बोलेंगे सेकंड हम बात करते हैं पावर सेट की पी ए से हम इसको शो करते हैं पी ए माल लिजे कोई set है एक कोई set है वन टू त्री इसके elements है तो इसकी power हो जाएगी टू की power 3 टॉटल इससे 8 element बनेगी और इसी प्रकार से जो तीसरा जो इसका type है वो है empty set when set are no element and set called empty जब किसी set के अंदर कोई भी suggestion रिदमा नहीं रहेगा तो वो set क्या कलाएगा empty set बोल सकते हैं नल समुच्चे भी इसको बोलते हैं रिक्त समुच्चे भी इसको मिंदी में बोलते हैं जब किसी set के अंदर कोई सदिश्य विदमा नहीं है तो वे रिक्त समुच्चे empty set क्यालाता है अब दो similar टुकार के type हैं एक का नाम है equal equal set और second है equivalent equal को हम समानता बोलते हैं equal end को हम तुल्यता बोलते हैं मान लीजिये को डो set हैं पहला set A है इसके चार सदस्य हैं 1,2,3,4 second set B है इसके भी चार सदस्य हैं A,B,C,D तो हम यह कह सकते हैं कि A equal B हम यह कह सकते हैं बिल्कूर यह हम नहीं कह सकते हैं क्योंकि यह set इसके समान नहीं है केवल इनके सदस्यों की संख्या दोनों की चार शार है लेकिन यह element इसके अलग है इनके अंदर integer दिए होगा है इसके अंदर alphabetical element जी होगा, तो इसलिए हम इसको equal नहीं कह सकते हैं, लेकिर हम इसको equivalent कह सकते हैं, इन दोनों sets के अदर सदस्य की संख्या सेम है, तो हमारी definition भी इसी example से बनती है, equal set, जब दो sets के मध्य, जब दो समुच्यों के मध्य, सभी सदस्य सवान हो रूप से होते हैं, और जब कि दो sets के सभी elements के number बराबर होते हैं, तो हम उसको equal set कहते हैं, तो बेसिक बेसिक types थे कुछ, आगे के glasses में हम इसकी detail से भी चर्चा करेंगे, अब हम sets के कुछ basic operation के बारे में बात करते हैं, कि sets के अंदर मोल मूत से कौन कौन से operation performed होते हैं, जो basic operation है, उसमें सबसे प इसका union करते हैं, इसका sign होता है, यू से, माल लिजी एक set है, जिसके element है 1, 2, 3, 4, और second set है B, इसके element है 3, 4, 5, 6, तो हम A union B करेंगे तो हम 1, 2, 3, 4, 5, और 6, हम डोनों sets के सभी सदस्य को लेंगे, किसी को repeat नहीं करेंगे, तो basically यह union होता है, इसके definition भी हम इस तरीके से लिख सकते हैं, कि दोनों sets के सभी सामिल करते हुए, हम union को प्रपाश्चत कर सकते हैं, कि अब एक ऐसा set जिसके अंदर दोनों sets के सभी सामिल किये गए हैं, उसको union कह सकते हैं, यूनिन से रिलेंटी डी से हम इसका विप्रेट एक होता है, intersection, intersection sets को हम उल्टा यू से रिप्रजेंट करते हैं, intersection को, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, intersection B, वही हमारे example रहेगा, A कोई set है, 1, 2, 3, 4 इसके elements हैं, B कोई sets है, 3, 4, 5 और 6 इसके elements हैं, तो हम A intersection B कह सकते हैं कि 3, 4, common elements of two sets are intersection parts of set, किनी दो sets के या किनी दो समुच्च्यों के जो common elements होते हैं, वो intersection points होता है, sets का, तो इस तरिके से ये union था, ये intersection था है, और इसी के बाद ये टाइप साता है, जिसको हम बोलते हैं, complementation of sets, A, C, इस तरिके से इसको लिखते हैं, complementation of sets का क्या अर्थ होता है, ये मैं आपको बताता हूं, example से, माल लेजिए कोई set है, one, two, three, four, इसके elements हैं, U हमें दिया हुआ है, U का मतलब होते है, universal sets, U हमें दिया हुआ है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, A, complement का मतलब होता है, U-A, A को छोड़ते हैं, समुस्त क्लास के member, तो यहां को A को छोड़ते हैं, five, six, seven, eight, तो यह है, complement, तो यह आज, जो, आज की क्लास में, जो हमने पढ़ा, हमने sets के बारे में पढ़ा, हमने उसके types के बारे में पढ़ा, और हमने उसके operations के बारे में पढ़ा, धन्यवाद,